Hello everyone, welcome to Pakhi Care. क्या आपने सोचा है कि हमारी कंट्री में diaper पहनना गलत क्यों बताया जाता है, वो भी उस कंट्री में जहां हर मिनट एक नया baby पैदा होता है। सच कहूँ तो babies को diaper पहनाने के आइडिया ने मुझे कभी भी इतना ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं किया, because real में मैंने कभी ऐसा देखा भी नहीं था। मैंने दादी, मौसी जिनके भी बच्चे थे वो सब अपने baby के बम के चारों ओर बेडशीट या धोती से कटे हुए कॉटन क्लॉथ को लंगोट की तरह से यूज़ करती थी। But when I became pregnant and starting researching about parenting tips, then धीरे धीरे मुझे पता चला कि diapers babies के लिए बहुत अच्छे हैं और ज़रूरी भी। अगर बात ओल्ड ट्रेडिशन के कंपेयर में baby के हाइजीन की की जाए तो जब तक आप अपने baby को पॉटी ट्रेनिंग और टॉयलेट ट्रेनिंग देती हैं तब तक आप अपने baby को diapers में रख सकती हैं, ये बिल्कुल सेफ है। मेरी कुछ ऑब्जर्वेशन है diapers के बारे में जो मैं आपके साथ अपनी इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ कि diapers baby को किस तरीके से रिलैक्स करता है और न्यू मॉमिस को थोड़ा सा मी टाइम मिल देता है। मोस्ट कॉमन रीज़न जो हमारे सामने आया एंड मोस्टली सबके सामने आता है, हमारे टाइम में तो diaper नहीं था तो क्या हमारे बच्चे गंदे ही रहते थे, हमारे बच्चे भी अच्छे से पल गए। ये मोस्ट कॉमन रीज़न है जो न्यू पेरेंट्स के सामने आता है और जो अपने babies को diaper नहीं पहना पा रहे हैं उनके लिए ये मेन इश्यू है। जनरली इस केस में दादी नानी की सलाह ली जाती है जो लंगोट को रीयूज करते हैं, जिससे लेडीज़ के लिए extra work and no one care about the baby's cleanliness. जब भी बच्चा पी करता है या डम करता है तो मॉम्स हर बार उस क्लोथ पीस को धोती हैं और नेक्स्ट टाइम रीयूज करने के लिए उसे बहुत ज़्यादा साफ समझती हैं। सेकंड थिंग, लोगों को लगता है कि diapers यूज़ करने से babies में रैशेस हो जाते हैं। बहुत कम न्यू baby पेरेंट्स को ही पता होता है कि babies में रैशेस होने के क्या कारण होते हैं, because हमारी कंट्री में बहुत कम लोग ही baby पैदा होने से पहले parenting tips को गूगल करते हैं, वो इसे अपनी प्रीवियस जनरेशन से सीखते हैं। रैशेस मेनली तब होते हैं जब जेनिटल एरिया को क्लीन नहीं रखा जाता है। baby की स्किन को सांस लेने के लिए इसे क्लीन, मॉइस्चराइज और प्रॉपर एयर ड्राई टाइम दिया जाना चाहिए। मार्केट में कई तरीके की रैश क्रीम और ऑयल अवेलेबल हैं, बट लोग यूजुअली इसका यूज़ तब करते हैं जब babies में रैशेस हो जाते हैं। मैं सभी मॉमीज़ को यही सजेस्ट करूंगी कि डेली जब भी आप अपने baby को diaper पहनाएं तो रैश क्रीम या ऑयल ज़रूर अप्लाई करें ताकि किसी भी तरीके की रैशेस से बचा जा सके। थर्ड चीज़ जो हमारे सामने आती है वो है diapers are not pocket friendly. पहले के टाइम में diapers को पॉकेट फ्रेंडली नहीं माना जाता था because सबकी सैलरी बहुत अच्छी नहीं होती थी और फैमिली में बहुत सारे बच्चे भी होते थे। उनकी बेसिक नीड को पूरा नहीं किया जा सकता था, जो बेसिकली diaper से ऊपर आती है। बट अब मल्टीपल ब्रांड्स और ऑनलाइन सर्विसेज हैं जिसमें आप अलग अलग वैरायटीज़ को अपने कन्वीनियंट के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। जैसे जैसे सिक्स मंथ्स का पीरियड कंप्लीट होता है, वैसे ही वर्किंग मॉम्स को अपने baby को किसी डे केयर या मेड के पास छोड़ना पड़ता है। I am sure कि कोई भी डे केयर baby के पी या पू करने के बाद उनके क्लोथ्स क्लीन करना या फिर उनके क्लोथ्स को रिमूव करने वाले काम नहीं करेगा। Diapers डेफिनेटली baby को रिलैक्स करने देगा जब तक कि उनकी वर्किंग मॉम्स का वर्क कंप्लीट होगा। इससे आपको ऑफिस से आने के बाद नैपीज धोने का एक्स्ट्रा एफर्ट भी नहीं करना पड़ेगा। होप सो ये वीडियो सभी मॉमीज़ के लिए एंड जो मॉमीज़ होने वाली हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.